भारत ने आज अपना नाम अंत्रिक्ष महाशक्ति स्पेस पावर की रूप में दर्ज करा दिया है अब तक दुनिया के तीन देश अमेरिका, रूश्ट और चीन को यह उपलब्दी हासिल थी अब भारत चौथा देश है जिसने आज यह सिद्धी प्राप्त की है हर हिंदुस्तानी के लिए इससे बड़े गर्व का पल नहीं हो सकता है कुछी समय पूर्व हमारे वैज्ञानिकों ने अंत्रीक्ष में स्पेस में तीन सो किलोमेटर दूर एल ए ओ लो अर्थ आर्बिट में एक लायू सेटलाइट को मार गिराया है एलियो लो आर्बिट में यह लायू सेटलाइट जो की एक पूर्वा निर्धारित लक्ष था उसे एंटी सेटलाइट ए सेट मिसाइल द्वारा मार गिराया गया है सिर्फ तीन मिनिट में सभलता पुर्वत यह आप्रेशन पुरा किया गया है मिशन शक्ती यह अत्यंत कठीन आप्रेशन था जिसमें बहुत ही उच्च कोटी की तकनीकी छमता की आवशक्ता थी वैज्यानिकों द्वारा सभी निर्धारित लक्ष और उद्देश प्राप्त कर लिये गये हैं हम सभी भारतियों के लिए यह गर्व की बात है यह पराक्रम भारत मेही विक्सीत एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल द्वारा सिद्द किया गया है सर्व प्रथम मैं मिशन सक्ति से जुड़े सभी DRDO वैज्यानिकों अनुसंधान करता हूं तता अन्य समंदित कर्मियों को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं जिनोंने इस असाधारन सभलता को प्राप्त करने में योगदान दिया आज फिर उन्होंने देश का मान बढ़ाया है हमें हमारे वैज्यानिकों पर गर्व है अंतरीक्ष आज हमारे जीवन सैली का एक महत पुण हिस्सा बन गया है आज हमारे पास परियाप्त संख्या में उपग्रह उपलब्द हैं जो अलग-अलग छेत्रों के विकास में अपना बहु मुल्ले योगदान दे रहे हैं जैसे क्रिशी, रक्षा, सुरक्षा, आपदा प्रबंदन, डिजास्टर मेनेजमेंट, संचार, कॉम्मिनिकेशन, एंटर्टेन्मेंट, टीवी, मौसम की जानकारिया, नेविगेशन, शिक्षा के खेत्र में, मेडिकल के खेत्र में, ऐसे अने खेत्र हैं हमारे उपग्रहों का लाब सभी को मिल रहा है चाहे वो किसान हो, मच्वारे हो, विद्यारती हो, स्वरक्षा भल हो दूसरी और, चाहे वो रेलवे हो, हवाई जाहाज हो, पानी के जहाज हो, या परिचालन की कोई भी बात हो इन सभी जगह, उपग्रहों का उपयोग किया जा रहा है विश्व में, स्पेस और सेटलाइट का महत्व बढ़ते ही जाने वाला है शायद, जीवन इसके बिना अध्वरा हो जाएगा ऐसी स्थिती में, इन सभी उपकरणों की सुरक्षा, पुक्ता करना भी उतना ही महत्वपूर है आज की एंटी सेटलाइट एसेट मिसाइल भारत की सुरक्षा की दुरुष्टी से और भारत की विकास यात्रा की दुरुष्टी से देश को एक नई मजबूती देगा मैं आज विश्व सबूदाय को भी आस्वस्त करना चाहता हूँ कि हमने जो नई शम्ता प्राप्त की है या किसी के विरुद्ध नहीं है या तेज गती से आगे बढ़ रहे हिंदुस्तान की रक्षात्मक पहल है भारत हमेशा से ही अंत्रिक्ष में हत्यारों की होड के विरुद्ध रहा है और इससे इस नीती में कोई बढ़लाव नहीं आया है आज का यह परिक्षा किसी भी तरह के आंतरराश्य कानून अथ्वा संदी समझोतों का उलंगन नहीं करता है हम आधूनिक तक्णिक का उपयोग देश के एक सो तीस करोण नागरिकों की सुरक्षा एवं उनके कल्यान के लिए ही करना चाहते हैं इस छेत्र में शांती और सुरक्षा का माहूल बनाने के लिए एक मजबूत भारत का होना आवशक है हमारा सामरिक उदेश शांती बनाए रखना है ना कि युद्ध का माहूल बनाना प्यारे देशवासियों भारत ने अंतरिक शेत्र में जो काम किया है उसका मुन देश भारत की सुरक्षा भारत का आर्थिक विकास और भारत की तकनी की प्रगती है आज का यह मिशन आज का यह मिशन शक्ति इन सपनों को सुरक्षित करने की और एक एहम कदम है जो इन तीनों स्तंभों की सुरक्षा के लिए आवशक था आज की सभलता को आने वाले समय में एक सुरक्षित राष्ट समर्द्ध राष्ट और शान्ति प्रिया राष्ट की और बढ़ते कदम के रुपे देखना चाहिए यह महत्वपुण है कि हम आगे बढ़े और अपने आपको बविशकी चुनवत्यों के लिए तयार करे हमें बविशकी चुनवत्यों का सामना करने तदा अपने लोगों के जीवन स्तर में सकारात्मक बढ़लाव लाने के लिए आदुनिक तक्निक को अपना ना ही होगा सभी भारतमासी बविशकी चुनवत्यों का सामना आत्म विश्वात से करें और सुरक्षित महसूस करें यही हमारा लक्ष है मुझे अपने लोगों की कर्मडता प्रतिवध्यता समर्पान और योगता पर पूर्ण विश्वास है हमनी संदे एक जुढ होकर एक शक्तिशाली खुशाल और सुरक्षित भारत का अंदिर्बान करें मैं ऐसे भारत की परिकल्पना करता हूँ जो अपने समय से दो कदम आगे की सोच सके और चलने की हिम्मत भी जुटा सके सभी देश्वास्यों को आज की इस महान उप्लब्दी के लिए बहुत बहुत बढ़ाई बहुत बहुत छुप कामना हैं और इस पराक्रम को करने वाले सभी मेरे साध्यों को फिर एक बार अभिननन करता हूँ बहुत बहुत धनवाद भारत माता कीजे भारत माता कीजे भारत माता कीजे